नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के नेपोलियन कहे जाने वाले गुप्ता वंश के शासक samudragupta की जीवनी और इनके शासन के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात ये आती है कि नेपोलियन कौन था। नेपोलियन बोनापार्ट, जो कि फ्रांस के एटीन्थ और अर्ली नाइनटीन सेंचुरी का एक बहुत ही फेमस मिलिट्री कमांडर था और ऐसा माना जाता है कि मॉडर्न डे हिस्ट्री में नेपोलियन जैसा कोई भी ग्रेट वॉरियर नहीं हुआ है, उसके जैसा कोई मिलिट्री कमांडर नहीं हुआ है। तो इतना बेहतरीन उसको मिलिट्री कमांडर माना जाता था। तो नेपोलियन का टाइटल अगर जब किसी भी वॉरियर को दिया जाता है तो इसका मतलब उसके सम्मान में दिया जाता है और उस आदमी ने कभी लड़ाइयाँ नहीं हारी होंगी। नेपोलियन भी अपने अंतिम समय में 1815 में बैटल ऑफ वाटरलू में इंग्लैंड से हार गया था। लेकिन samudragupta जो थे भारत के गुप्ता वंश के शासक, इनके बारे में कहा जाता है, इनके बारे में जितनी भी उपलब्ध जानकारी हमें मिलती है उससे पता चलता है कि इन्होंने अपने जीवन काल में 100 से ज़्यादा लड़ाइयाँ लड़ी और उन सभी में ये विजयी साबित हुए, कभी भी इनको हार का सामना नहीं करना पड़ा। तो ये one of the greatest warrior और one of the greatest monarch in Indian history माने जाते हैं। और इनका समय जो था वो था 335 से 380 एडी के आसपास, और कई जगह इनका 350 से 380 के बीच में भी माना जाता है। <clears throat> तो ये दो टाइम लाइन दी जाती हैं कि 350 से 380 के बीच में रूल किया है या 335 से 380 के बीच में। Gupta Dynasty में रूल किया इन्होंने। और Gupta Dynasty के बारे में मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया था, हालांकि Gupta Dynasty का एंशिएंट हिस्ट्री में भी पढ़ा है, लेकिन इनके जो पिताजी थे चंद्रगुप्त प्रथम, उनकी biography मैंने कवर कराई थी। उसमें मैंने आपको दो चीज़ें बताई थी कि चंद्रगुप्त प्रथम जो थे उनको Gupta Dynasty का ट्रू फाउंडर माना जाता है, लेकिन उनसे पहले दो राजा और हुए थे, श्रीगुप्त और घटोत्कच। वो महाराज हुआ करते थे, लेकिन चंद्रगुप्त प्रथम जो है ये महाराजा अधिराज हुआ करते थे और ये सच्चे मायने में ये जो Gupta Dynasty है इसके फाउंडर माने जाते थे, मतलब samudragupta के पिता। और इस Gupta Dynasty के समय को भारतीय इतिहास की Golden Age कहा जाता है, स्वर्णिम युग कहा जाता है। स्वर्णिम युग क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस समय भारत के इतिहास में कला, साहित्य, संस्कृति, विज्ञान के क्षेत्रों में बहुत तरक्की हुई, ये चीज़ें हुई, इसीलिए ये Golden Age कहते हैं इसको। और Golden Age की सच्चे मायने में जो शुरुआत है वो samudragupta के समय से होती है। भारत के सबसे ग्रेटेस्ट मोनार्क में से एक माने जाते हैं और जो सबसे बेहतरीन मोनार्क हुए हैं भारत के इतिहास में, उन्हीं की biography हम इस सीरीज़ में कर रहे हैं, जिसमें हमने चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त फर्स्ट, अशोक सम्राट, samudragupta, कनिष्क, इन लोगों की biography जो है हम करते जाएंगे। कुछ लोगों की हो गई है, कुछ लोगों की होती जाएगी, तो इनकी वीडियो जो आप जरूर देखिएगा आने वाले समय में। तो भारत का नेपोलियन इनको कहा जाता है और ये नाम सबसे पहले विंसेंट नाम के एक ब्रिटिश हिस्टोरियन ने इनको दिया था, ठीक है, विंसेंट स्मिथ नाम के ब्रिटिश हिस्टोरियन ने इनको नाम दिया था, क्योंकि इन्होंने जो मिलिट्री के क्षेत्र में जो काम किया, जितने इनके मिलिट्री स्किल्स थे, ब्रिटिशर्स ऐसे तो देखिए नेपोलियन के कट्टर विरोधी थे, क्योंकि नेपोलियन जो है वो फ्रांस में जब अपने पावर पे, अपने पीक पे था तो उसने ब्रिटेन पे हमला किया था और सभी यूरोप के देशों पे अटैक किया था। लेकिन नेपोलियन की स्किल्स को सब मानते थे कि नेपोलियन कितना बहादुर और कितना ताकतवर योद्धा था, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन एक ताकतवर योद्धा होने के साथ साथ ये एक बेनवेलेंट रूलर थे, एक ग्रेट वॉरियर और पैट्रन ऑफ आर्ट थे, यानी कला के बहुत ज़्यादा प्रेमी थे, कला को बहुत ज़्यादा महत्व देते थे और जो भी कलाकार हुआ करते थे इनके राज्य में उनको संरक्षण प्रदान करते थे। तो samudragupta के बारे में ये आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। इनको कविराज भी कहा जाता है क्योंकि ये एक बहुत बेहतरीन कवि भी थे। तो नेपोलियन भारत का samudragupta को कहा जाता है, कविराज भारत का samudragupta को कहा जाता है और तंत्रिका मंडन का ये भी इनका जैन टेक्स्ट में नाम है। तो चंद्रगुप्त फर्स्ट के बाद ये राजा बनते हैं। ऐसे देखा जाए तो ये फोर्थ राजा थे Gupta Dynasty के, और कई बार इनको सेकंड किंग भी माना जाता है क्योंकि चंद्रगुप्त को अगर फर्स्ट राजा मान लिया जाए तो ये दूसरे राजा है। इलाहाबाद का जो रॉक पिलर है, इलाहाबाद का जो पिलर है, जो उनका अभिलेख जहाँ पे लिखा गया है, वो उसके ऊपर सबसे ज़्यादा डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलती है samudragupta के बारे में। इन्होंने कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी, कितना बड़ा इनका साम्राज्य था, कौन से राजा के साथ इन्होंने किस तरीके के संबंध रखे, कौन सी लड़ाइयाँ कब हुई, ये सारी चीज़ें इसके अंदर बता रखी हैं। और ये जो इलाहाबाद का जो रॉक पिलर है ये लिखवाया था हरिसेन नाम के एक पोएट ने। ये पोएट जो है samudragupta के दरबार में भी हुआ करते थे और आगे आने वाले समय में samudragupta के बेटे चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहा जाता है, उनके दरबार में भी कवि थे और उनके नवरत्नों में भी शामिल थे। तो इन हरिसेन ने ये जो है इलाहाबाद का पिलर इंस्क्रिप्शन लिखवाया था और इसमें पूरी ये इसको कहा जा, कहा जाता है samudragupta की प्रशस्ति, प्रशस्ति, प्रशस्ति मतलब किसी के बारे में बहुत प्रशंसा करना, यूलॉजी करना। तो उसमें सब चीज़ें बता रखी हैं कि कितने मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट किए, सैकड़ों की संख्या में मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट की बात कर रखी है और कहा कि पूरे लगभग नॉर्थ इंडिया को इन्होंने जीत लिया था और लगभग दक्षिण भारत को अपना वैसाल स्टेट बना लिया था। तो ये है इलाहाबाद का जो पिलर है, जो रॉक एडिक्ट है, इसके ऊपर इन्होंने डिटेल में इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। ये सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे बहुत ही छोटे-छोटे शब्दों में इस तरह से लिखी जाती हैं। बहुत बड़ा पिलर है ये, तो लगभग पंद्रह मीटर ऊंचा पिलर है ये। उसके बाद ये जो इनके मैप, मैप की बात कर लेते हैं एक बार कि इनका कितना बड़ा साम्राज्य था, कितने बड़े साम्राज्य पे रूल करते थे। तो अगर बात करें वेस्ट में रावी नदी, तो यहाँ पे रावी नदी के तक इनका साम्राज्य फैला हुआ था। पूर्व में इनका ब्रह्मपुत्र नदी तक फैला हुआ था। उधर अगर बात करें ये नॉर्थ में तो हिमालय तक इनका साम्राज्य फैला हुआ था और दक्षिण में इनका साम्राज्य जो है यहाँ तक जो एक सेकंड, ये क्या बोलते हैं इसको, विंध्याचल रेंज जो है, वटाका किंगडम जो हुआ करता था उस समय यहाँ तक फैला हुआ था। उसके अलावा आगे मैं मैप में दिखाऊंगा आपको कि इन्होंने बहुत सारे राज्यों को अपना वैशाल स्टेट भी बना रखा था। ये देखिए, ये मैप आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। तो इस मैप में आपको दिखेगा कि गुप्ता साम्राज्य जो है वो अपने समय के साथ साथ कैसे एक्सटेंड हुआ। एक्सटेंड कैसे हुआ, सबसे पहले ये जो डार्क ग्रीन कलर में आपको मैप दिख रहा है ना, यहाँ से गुप्ता साम्राज्य की शुरुआत होती है चंद्रगुप्त प्रथम के समय। उसके बाद ये जो हल्के ग्रीन कलर में मैप दिख रहा है उत्तर भारत का और बंगाल के आसपास का जो रीजन आपको दिख रहा है, ये samudragupta ने जीत लिया था। उसके बाद samudragupta ने आगे के साम्राज्य को जीता, लड़ाइयाँ लड़ी, वेस्ट में भी लड़ाइयाँ लड़ी और साउथ में भी लड़ाइयाँ लड़ी और आगे चल के नॉर्थ में तो इधर आपको पता है हिमालय आ गया था। तो दोनों तरफ लड़ाइयाँ लड़ी। लड़ाइयाँ लड़ने के बाद इन साम्राज्यों को अपने राज्य में विलीन नहीं किया कि इनके राजाओं को मार दिया हो और इसके बाद पूरी तरीके से इन साम्राज्यों को समाप्ति कर दिया हो और अपनी टेरिटरी बढ़ा ली हो, ऐसा नहीं किया। इन्होंने क्या किया, इन राज्यों को जाके हराया युद्ध में। हराने के बाद इनको कहा कि हम आपको पार्शियल ऑटोनॉमी दे देंगे, आप हमारे वैसाल स्टेट बन जाओ। वैसाल मतलब इनके आधिपत्य में रहेंगे। मेन राजा जो है samudragupta ही रहेगा, लेकिन samudragupta की लीडरशिप में, samudragupta के अधीनता में पार्शियल ऑटोनॉमी के साथ यहाँ के जो राजा हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश और ये जो उत्तर भारत का ये वाला हिस्सा है, यहाँ पे राजा रहे। उसी तरीके से दक्षिण भारत के भी कुछ राजा जो है इस समय इनकी ट्रिब्यूटरी में रहे, इनके आधिपत्य में रहे, इनके अंडर कंट्रोल रहे। ऐसे ही आपको ऊपर देखेंगे ये जो कश्मीर का जो हिस्सा है आज का, यहाँ पे भी जो राजा थे वो इनके ट्रिब्यूटरी थे। उसके अलावा चंद्रगुप्त द्वितीय और कुमारगुप्त ने ये जो येलो कलर वाला मैप है ये भी जीत लिया था। तो लगभग भारत के सत्तर प्रतिशत भूभाग पे इन्होंने रूल किया है samudragupta और इनके आगे आने वाले वंशजों ने। बहुत बड़ा साम्राज्य था इनका। तो यहाँ पे इन्होंने क्या-क्या किया इसके बारे में बात करते हैं। तो ये मैप हुआ। samudragupta के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने अश्वमेघ यज्ञ भी करवाया था। अश्वमेघ यज्ञ जो है आप जानते होंगे कि वैदिक धर्म में पहले के समय पे जो बड़े राजा हुआ करते थे अपने प्रभुत्व को दिखाने के लिए एक अश्वमेघ यज्ञ कराते थे और सेक्रीफाइस किया जाता था। सबसे पहले एक घोड़े को पूरे पूरे इंपीरियल स्टेट में भेजा जाता था और उस घोड़े को कोई भी अगर पकड़ लेता था तो ये माना जाता था कि वो राज्य को, उस राज्य को, उस राजा को चुनौती है और उसके बाद उसके साथ युद्ध लड़ना पड़ता था। तो उन्होंने अश्वमेघ यज्ञ कराया और इनका घोड़ा पूरे पूरे साम्राज्य में घूम के आ गया। किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो चंद्र, यहाँ पे samudragupta के घोड़े को पकड़ सके और उनका आधिपत्य स्वीकार करने से मना कर दे। तो इतने ताकतवर राजा थे। इनके जो कॉइन हैं, इनके जो अभिलेख हैं, उनसे इनके बारे में बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है। पता चलता है कि ये कभी डिफीट ही नहीं हुई, अनडिफीटेबल थे और हमेशा हर युद्ध ये जीते हैं। इनके गोल्ड कॉइन आपको पता होगा कि भारत में कुषाण वंश के समय से और गुप्ता वंश में ये जो दो साम्राज्य थे इस समय बहुत बड़ी मात्रा में सोने के सिक्के चलते थे। तो सोने के सिक्के थे, इसके ऊपर भी इनके बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन पता चलती है। ये म्यूजिक प्ले करते थे, पोएट थे, उसके ऊपर इनको चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन अपने ऑटोमेटिकली देखने को मिल जाएगी।
चंद्रगुप्त फर्स्ट के बेटे थे। अर्ली लाइफ के बारे में बात करते हैं तो चंद्रगुप्त फर्स्ट इनके पिता का नाम और कुमार देवी, वो कुमार देवी जिनकी वजह से Gupta Dynasty जो है वो इतना प्रचार प्रसार हुई थी। ये मैंने कुमार चंद्रगुप्त प्रथम के समय आपको बताया था कि कुमार देवी से शादी होने के बाद ही चंद्रगुप्त प्रथम जो है अपने साम्राज्य का विस्तार कर पाए थे, क्योंकि ये भी एक पावरफुल साम्राज्य से आया करती थी। लिच्छवी प्रिंसेस थी ये, लिच्छवी नाम का जो किंगडम था नेपाल बॉर्डर के साथ जो था वहाँ पे ये आते थे, वहाँ से आती थी। तो ये ऐसा माना जाता है कि जो समुद्रगुप्त थे ये इनके बड़े बेटे नहीं थे, चंद्रगुप्त और कुमार देवी के सबसे बड़े बेटे नहीं थे, लेकिन ये बाकी जितने भी बेटे थे उन सभी में सबसे ज़्यादा सुपीरियर थे, सभी डिपार्टमेंट्स में बेहतर थे। एक अच्छे वॉरियर थे, एकेडमिक्स में बहुत अच्छे थे, इनकी डिप्लोमेटिक स्किल्स बहुत अच्छे थे, भाषा का अच्छा लैंग्वेज था, इनको सभी राजनीति अच्छे से आती थी, सारी चीज़ों में ये बहुत बेहतरीन थे। और एज ए सक्सेसफुल रूलर बनने के लिए जो जो क्वालिटियाँ इनमें होनी चाहिए थी वो सभी इनके अंदर पहले से थी। इसीलिए एक चीज़ मानी जाती है कि समुद्रगुप्त के पिता चंद्रगुप्त ने पहले से ही जो इनके बड़े भाई थे, दूसरे भाई थे, उनको दूर रखा, राजपाट से दूर रखा और ये सोचा कि आने वाले समय में समुद्रगुप्त को राजा बनाया जाएगा, तो बाकियों को साइडलाइन कर दिया। हालांकि जो पुराना एक्सेशन सिस्टम हुआ करता था, हिंदू एक्सेशन सिस्टम जो होता था कि कोई भी राज्य के बाद, किसी राजा के बाद उसके तख्त पे कौन बैठेगा, जो उसका बड़ा बेटा होगा, ये चीज़ थी। ये एक कॉमन रूल हुआ करता था और कॉमन रूल था, इसको ब्रेक किया गया। हालांकि कुछ हिस्टोरियंस का एक बात मानना है कि कच्छगुप्त नाम का एक और बेटा हुआ करता था चंद्रगुप्त प्रथम के, उस कच्छगुप्त प्रथम को राजा बनाया गया। उसके बाद वो कैसे मरा, कैसे उसकी डेथ हुई या उसको समुद्रगुप्त ने मारा, उसके बाद समुद्रगुप्त राजा बन गया। लेकिन कुछ हिस्टोरियन ऐसा भी कहते हैं कि कच्छगुप्त नाम का कोई दूसरा राजा नहीं था, कच्छगुप्त जो है वही आगे चल के समुद्रगुप्त का नाम का टाइटल लेता है। कच्छगुप्त कोई सेपरेट राजा नहीं था, इसीलिए ये जो समुद्रगुप्त है इसको टाइटल माना जाता है। समुद्रगुप्त का मतलब होता है कि protector of, protected by sea, समुद्र का राजा, समुद्र को जो प्रोटेक्ट करता है, समुद्र जिसको प्रोटेक्ट करता है। तो ये जो चीज़ है ये कहा जाता है कि कच्छगुप्त जो है वो समुद्रगुप्त ही हैं, और कुछ लोग कहते हैं कि कच्छगुप्त जो है वो एक अलग व्यक्ति थे, लेकिन कच्छगुप्त के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती नहीं है। इसीलिए जो ये वाली जो थ्योरी है कि कच्छगुप्त खुद ये समुद्रगुप्त ही थे, इसको ज़्यादा मान लिया जाता है और ये ज़्यादा सही साबित भी होती है, क्योंकि कच्छगुप्त के बारे में कहीं कुछ सिक्कों के अलावा कोई और इन्फॉर्मेशन मिलती नहीं है, किसी भी अभिलेख में नहीं मिलती, जबकि गुप्ता वंश के शासकों ने इतने सारे अभिलेख लिखवाए थे तो उनके बारे में बात पता चलती नहीं है। तो इलाहाबाद पिलर जो है उसके ऊपर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है और उसमें एक इन्फॉर्मेशन यही मिलती है कि चंद्रगुप्त प्रथम ने यहाँ पे समुद्रगुप्त को ही अपना युवराज घोषित किया था, मतलब अपने उत्तराधिकारी के तौर पे इन्हीं को चुना था।
और samudragupta के बड़े भाइयों को चंद्रगुप्त ने अलग रखा था राजपाट से, ताकि वो samudragupta को आगे आने वाले समय में राजा घोषित कर सकें। तो क्योंकि वो ज़्यादा कैपेबल थे, ज़्यादा विजनरी थे और बहादुर थे, स्टूडियस थे, इंटेलिजेंट थे, इन वजहों से samudragupta को इन्होंने अपना उत्तराधिकारी चुना। उसके बाद जब चंद्रगुप्त ने samudragupta को अपना उत्तराधिकारी चुना तो उनको एक जिम्मेदारी की दी कि तुम्हें प्रोटेक्ट द अर्थ, प्रोटेक्टर बनना है अर्थ का, पूरी धरती को सुरक्षा प्रदान करनी है, तुम्हें पूरी धरती पे राज करना है, तुम्हें चक्रवर्ती बनना है। चक्रवर्ती मतलब यूनिवर्सल रूलर बनना है। तो ये बात इनको कही थी, इनके पिता ने कहा था। तो ये इन्होंने एक बहुत बड़ा साम्राज्य स्थापित भी किया, इनके पिता के सपने को पूरा भी किया। जितना छोटा सा साम्राज्य इनको विरासत में मिला था उससे तो इन्होंने बहुत बड़ा साम्राज्य आने वाले समय में कर दिया था, एक्सटेंड कर दिया था। तो ये चीज़ें इनके बारे में, एक्सेशन ऑफ थ्रोन के बारे में कही जाती हैं। तो अगर बात करें इस भूभाग की, तो यहाँ पे ये वाला क्षेत्र इनको मिला था, बस ये वाला क्षेत्र मिला था, ये वाला इन्होंने जीत के अपने साम्राज्य में मिला लिया, इस वाले हिस्से को अपने ट्रिब्यूटरी बना लिया, इस वाले हिस्से को भी अपना ट्रिब्यूटरी बना लिया और इस वाले क्षेत्र को भी अपना ट्रिब्यूटरी बना लिया, मतलब अपना वैशाल स्टेट बना लिया। अपनी अधीनता के अंदर ये इतना बड़ा क्षेत्र ये रूल कर रहे थे। तो लगभग सत्तर प्रतिशत भूभाग पर रूल किया है, बहुत बड़ी बात होती है। तो भारत के Napoleon samudragupta ने कौन-कौन से क्षेत्र को कॉन्क्वेस्ट किया, बात करते हैं इसके बारे में। तो भारत का Napoleon किसने कहा था सबसे पहले इनको? ब्रिटिश हिस्टोरियन विंसेंट स्मिथ ने कहा था इनको। ये भी एक फेमस हिस्टोरियन रहे हैं ब्रिटिश के, और इन्होंने हिस्ट्री, भारत के इतिहास के ऊपर काफ़ी इन्होंने बातें करी हैं, मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में भी, मेडाइवल हिस्ट्री के बारे में भी। तो इनके, इन्होंने कहा था कि ये भारत का Napoleon है। उसके बाद इन्होंने क्या कहा कि जो इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती हैं कि कौन-कौन से कॉन्क्वेस्ट इन्होंने किए। बहुत सारे ऑफिशियल्स के बारे में इसके अंदर लिखा हुआ है कि ये एक बहुत ही अच्छे पोएट और ऑथर थे, तो हरिसेन ने ये लिखवाया था। फिर ईरान स्टोन इंस्क्रिप्शन जो है, ये जो samudragupta ने लिखवाया था, ये भी इसमें लिखा हुआ है कि the whole tribe of kings जो थे, जितने भी ट्राइबल किंग थे, उन सभी को इन्होंने हरा के अपने राज्य में मिला लिया था और जितने भी एनिमी थे इनके सामने वो सब इनसे घबरा जाते थे, इतना डर जाते थे कि वो खुद आके इनके सामने समर्पण कर देते थे, कहते थे कि बस आप हमें अपनी अधीनता में ले लीजिए, हमें आपके साथ युद्ध नहीं लड़ना। इतने टेरिफाइड हो जाते थे कि samudragupta उनको सपने में दिखते थे। तो ये देखिए कुछ चीज़ें तो ऐसी होती हैं कि अपने राजा का महिमा मंडल करने के लिए भी हरिसेन ने लिखा होगा, ऑब्वियसली होता है ऐसी चीज़ें, लेकिन जो भी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन हमें मिलती है उसमें ये पता चलता है कि samudragupta सच में एक बहुत ही कमाल के वॉरियर थे और उन्होंने जितने कैंपेन किए उसमें वो लगभग जीते ही हैं, उसमें कोई हार का उनका जिक्र कहीं मिलता नहीं है। उसके बाद इलाहाबाद पिलर में ही ये चीज़ बताई गई कि इन्होंने एक लगभग 100 बैटल जीते हैं, 100 लड़ाइयाँ लड़ी, सभी में विक्टोरियस रहे और इनके हर एक लड़ाई में 100 घाव भी हो गए। ये जो घाव हुए इनको मार्क ऑफ ग्लोरी के तौर पे दिखाया गया कि ए, कोई भी व्यक्ति जिसको इतने सारे घाव होते हैं, राणा सांगा का नाम लिया जाता है जैसे उनको 100 घाव हुए थे तो उनको भी उस, उस जो घाव है उनको ग्लोरी की तरह रिप्रेजेंट किया जाता है। उसी तरीके से samudragupta की भी जो ग्लोरी है वो इस तरह से दिखाई जाती है। इसीलिए इनको पराक्रम, पराक्रमा का जो टाइटल है वो भी मिला। एक पराक्रमी योद्धा तो थे ही, पराक्रमी मतलब जो बहुत ही ज़्यादा वीर हो उसको मिलता है ना, तो वो टाइटल मिला। उसके बाद samudragupta का जो एम था, लक्ष्य था जीवन का, वो था कि यूनिफिकेशन ऑफ द अर्थ, पूरी धरती के ऊपर उसको यूनिफिकेशन करना था, धरनी बंधा करना था, चक्रवर्ती सम्राट बनना था। तो वैसा ही सपना था इनका भी, जैसा कि पुराने जो अलेक्जेंडर द ग्रेट जो ग्रीक एम्पायर के राजा हुआ करते थे, मैसेडोनियन किंग, जो पूरी विश्व विजेता जिनको कहा जाता है, हालांकि पूरी दुनिया उन्होंने जीती नहीं थी, लेकिन उनका भी यही सपना था कि पूरी दुनिया पे राज करूं मैं। वैसा ही samudragupta का भी था कि पूरी दुनिया को मैं यूनिफिकेशन कर दूं इसका। और इनके पिता ने भी इनको कहा था कि तुम्हें प्रोटेक्टर ऑफ अर्थ बनना है। मथुरा स्टोन इंस्क्रिप्शन और है एक मथुरा में, ये चंद्रगुप्त सेकंड ने इनके बेटे ने लिखवाया था। उन्होंने बताया है कि samudragupta यानी कि उनके पिता जो हैं वो eliminator of the all kings हैं, सभी राजाओं का सुपड़ा साफ करने वाले राजा थे वो, और उन्होंने उनके बराबर कोई ताकतवर नहीं था उस समय। और उनका जो फेम था, उनकी जो ख्याति थी, वो चारों समुद्रों ने टेस्ट करी थी। चार समुद्र, वैसे जैसे ऐसे नहीं कि चार समुद्र, अब यहाँ पे कहोगे कि चार कौन से समुद्र, भारत के तीन तरफ तो लगेगा, एक तरफ अरेबियन सी, एक बार बे ऑफ बंगाल, एक तरफ इंडियन ओशन। ऐसा नहीं कह रहा मैं कि इन तीनों समुद्रों के बारे में ऐसी बात कर रखी थी, जैसे कहते हैं ना घाट घाट का पानी पीना, वैसे ही चारों दिशाओं के बारे में इन्होंने ये कह रखा कि चारों दिशाओं में उनकी जो कीर्ति थी, उनकी जो ख्याति थी, उसका प्रभाव था और सभी जानते थे कि samudragupta क्या चीज़ है। ये इन्होंने इस इंस्क्रिप्शन में लिखा है। तो ये देखिए आप, ये वाला जो हिस्सा है ब्लू कलर का, डीप ब्लू कलर का, यहाँ से गुप्ता एम्पायर जो है ये शुरू हुआ था fourth century, early fourth century में। वैसे तो थर्ड सेंचुरी में शुरू हो गया था श्रीगुप्त के समय पे, लेकिन उसको साम्राज्य नहीं माना जाता है क्योंकि वो कुषाण डायनेस्टी के अंडर उनके आधिपत्य में रूल कर रहे थे। उसके बाद ये Gupta Dynasty जो है चंद्रगुप्त के समय इतनी सी रही, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे इनका प्रचार होता चला गया। ये वाले जो हिस्से हैं ये samudragupta के अधीनता में आ चुके थे, ये वाले जो हिस्से हैं ये भी samudragupta की अधीनता में आ चुके थे, और ये जो ब्लू कलर में दिख रहा है ये तो samudragupta इसके ऊपर डायरेक्टली रूल कर रहे थे। तो ये इनका सिस्टम था रूल करने का। इनकी स्ट्रेटजी भी मैं आपको बताऊंगा कि क्यों इन्होंने ऐसा किया, वैसाल स्टेट क्यों बनाई और क्या रीजन थे इसके पीछे। तो लगभग दो तिहाई भारत के हिस्से पे इन्होंने डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रूल किया है। और भारत के बाहर भी अगर बात करें आज के समय मॉडर्न डे पाकिस्तान, श्रीलंका वाले हिस्सों पे लगभग 30 से 35 ऐसे और बॉर्डर स्टेट्स थे जिनको जिनके ऊपर samudragupta का कहीं ना कहीं कंट्रोल था, वो उनके वैसालेज में रह रहे थे, उनकी अधीनता उन्होंने कुछ हद तक स्वीकार कर रखी थी। तो samudragupta का जो प्रभाव था पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऊपर था, बहुत भयंकर प्रभाव था। सभी लोग samudragupta से डरते थे और samudragupta के सामने युद्ध लड़ने से घबराते थे। कुछ राजाओं की बात करें, जैसे इन्हीं अभिलेखों में बताया गया है कि रुद्रदेव, मतिहा, नागदत्ता, चंद्रवर्मन, गान, गणपति नग्गा, नागसेन, अक्यूता, नंदिनी, बालवर्मन, इन राजाओं को इन्होंने हराया है। ये नोटेबल वो किंग हैं जो गंगा वैली के आसपास और उत्तर प्रदेश रीजन के आसपास के क्षेत्र में इन्होंने इनके साथ लड़ाइयाँ लड़ी हैं। दक्षिण भारत के कुछ राजाओं की बात करें तो इन नोटेबल किंगडम किंग्स को इन्होंने हराया है। Mahendra of Kosala, Mahendra of Pistapura, Swarmin Datta of Kotura, Dhamana of Endorapala, Vishnu Gopa of Kanchi, Niranja of Avamukta, Hastivarman of Vengi, Ugrasen of Palaka Palaka, Kubera of Dhanvantari Shastra, और ऐसे राजाओं को इन्होंने हराया। तो बड़े बड़े रूलर्स को इन्होंने हराया है। और इनके बारे में जो कॉन्क्वेस्ट है उनमें से कुछ फेमस कॉन्क्वेस्ट की बात करें तो स्ट्रेटजी की बात करते हैं, उसके पहले मेजर बैटल्स की बात करें तो एक मैं आपको इनके एम्पायर की बात बताता हूँ कि कुछ साउथ इंडिया के कैंपेन करते समय ये बंगाल की खाड़ी से एक बार चले। बंगाल की खाड़ी से इधर होते हुए इस राज्यों के साथ साथ उड़ीसा के रास्ते होते हुए दक्षिण भारत तक जब पहुंचे कांचीपुरम में, तो कंटिन्यूसली जितनी लड़ाइयाँ हुई उसमें बारह राजा इनके रास्ते आए, बारह prince, conquering twelve prince in a row. बारह राजाओं को उड़ीसा, गोदावरी, गंजम, विशाखापट्टनम, नेल्लोर, कृष्णा और इस क्षेत्र में इन्होंने कंटिन्यूसली हराया है। तो ये इनका one of the greatest campaign माना जाता है। उसके अलावा अगर उत्तर भारत की बात करें, जैसे मैंने अभी बताया था इन राजाओं के नाम, तो इसमें इन्होंने नौ राजाओं को एक साथ हराया था। और इसी तरह से धीरे धीरे करके आर्यावर्त और दक्षिण भारत के पूरे हिस्से को इन्होंने जीत लिया था। इतना बड़ा इन्होंने साम्राज्य का विस्तार किया। स्ट्रेटजी क्या थी, कैसे जीतते थे और जीतने के बाद करते क्या थे? देखिए, इनका सिस्टम ऐसा था कि ये राज्यों को हरा देते थे, लेकिन उस राजा को मारते नहीं थे कि ये राजा है तो इसको हटाओ और यहाँ पे अपने व्यक्ति को बिठा दो, या फिर पूरे को अपनी राजधानी में मिला लो, राजधानी से वहीं से कंट्रोल होगा कि पाटलिपुत्रा से कंट्रोल करेंगे या प्रयाग से कंट्रोल करेंगे, ऐसा नहीं था। इनको पता था कि एक ही राजधानी से इतने बड़े साम्राज्य को आप भारत के किसी एक कोने से कंट्रोल करें, ये बहुत मुश्किल काम है। आज के समय का देखो अलग एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम है, उस समय एक अलग एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था। पहले के समय पे मौर्य डायनेस्टी ने ऐसा करके दिखाया था, हालांकि एडमिनिस्ट्रेट करके दिखाया था, चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक सम्राट के समय तक उन्होंने किया था अच्छे से, लेकिन फिर भी मौर्य डायनेस्टी का भी एक दिन डिक्लाइन हो ही गया और वो भी एक ही राजधानी से इतना बड़ा साम्राज्य जो है उसको कंट्रोल नहीं कर पाए। तो इसीलिए इन्होंने सोचा कि इस साम्राज्य का विस्तार मैं किस तरह से करूंगा, इसकी ये तरीका अपनाएंगे कि सारे के ऊपर कंट्रोल नहीं करेंगे, इन सभी राज्यों को जाके कहेंगे कि आप हमारा आधिपत्य स्वीकार कर लो, आप हमारे अंडर काम करो, आप हमारे आधिपत्य में काम करो, आपको कुछ ऑटोनॉमी मिल जाएगी लेकिन सॉवरेनिटी नहीं मिलेगी और आप यहाँ के राजा बने रहोगे। कुछ पार्शियल आपको एडमिनिस्ट्रेशन में भी रोल रहेगा, गवर्नेंस में भी रोल रहेगा, लेकिन सुप्रीम पावर जो है वो यहाँ पे samudragupta के पास रहेगी। तो ये इन्होंने सिस्टम अपनाया, इसीलिए इन्होंने मौर्यों के रास्ते नहीं रहे। हालांकि जो अर्थशास्त्र का रास्ता है उसको इन्होंने कुछ हद तक अपनाया है। जिस तरीके से अर्थशास्त्र में चाणक्य ने जो जो बातें कही हैं उन चीज़ों को इन्होंने फॉलो किया है कि एक रूलर बनने के लिए क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए। अब देखिए दोस्तों, जब भी मैंने चाणक्य का वीडियो बनाया था तो काफ़ी सारे लोगों ने ये कमेंट किया कि चाणक्य एक ऐसे कैरेक्टर हैं जो कि हुए ही नहीं कभी, वो एक माइथोलॉजिकल कैरेक्टर हैं। अब देखिए उस समय के इतिहास में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अलग-अलग रिलीजियस टेक्स्ट में मिलती हैं, कोई कहीं मिलती है, कोई कहाँ मिलती है, लेकिन अर्थशास्त्र एक सच्चाई है और अर्थशास्त्र के राइटर के तौर पे चाणक्य या विष्णुगुप्त या कौटिल्य, आप जो भी कह लीजिए, उन्हीं को माना जाता है। तो जो चीज़ें अवेलेबल हैं उसी के आधार पे इतिहास को पढ़ा जाएगा। मैं कोई अपनी तरफ से तो बना नहीं रहा हूँ कोई कैरेक्टर, तो कोई ऐसा ये ना कहे कि ये कैरेक्टर था, ये नहीं था, ये चीज़ें थी। अब हर चीज़ का जो जो चीज़ें हैं अवेलेबल हैं, जिसको पढ़ा जाता है, जो चीज़ों को आप पढ़ते आ रहे हैं, एन सी ई आर टी जो अपने सिलेबस में भी पढ़ते आ रहे हैं, उन्हीं के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो ये चीज़ है। फिर उन्होंने लगभग पूरे ऑल इंडिया, लगभग पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे अपनी पॉलिटिकल अथॉरिटी को स्टैब्लिश कर लिया और Gupta Dynasty ने एक पूरे लगभग 70-75% भारत के हिस्से के ऊपर अपना डोमिनेंस स्टैब्लिश कर लिया था। कोई राज्य क्षेत्र इनके डायरेक्ट कंट्रोल में था और कुछ लोग इनके वैसाल स्टेट बन चुके थे, तो इस तरीके से था। तो इनका यही मकसद था कि मेरे को वैसाल स्टेट बना बना के अपना डोमिनेंस रखना है, ये नहीं रखना कि मैं सारे राज्य को ही अपने अंडर रखूँ और उसको कंट्रोल करूँ। तो लगभग पूरा नॉर्थ इंडिया, अगर कश्मीर के हिस्से को छोड़ दिया जाए, western Punjab, most of Rajasthan, Sindh जो पाकिस्तान का हिस्सा है आज के समय, गुजरात जो है ये इनके राज्य का पार्ट था। उसके बाद धीरे धीरे करके ये जो और जो साम्राज्य के हिस्से जो है वो इनके कंट्रोल में आने लग गए। तो लगभग पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट इनको, इनकी पैरामाउंटेंसी को फॉलो करता था, समझता था। श्रीलंका के राजा और कुषाण वंश के राजा, सीथियन राजा जो हैं वो भी इनकी जो अथॉरिटी है उसको सलाम करते थे और इनकी अधीनता स्वीकार करते थे। एक समय कुषाण डायनेस्टी कितनी पावरफुल होती थी, शक डायनेस्टी भी कमज़ोर नहीं थी। शक जो वेस्टर्न क्षत्रप राजा थे, ताकतवर राजा हुए हैं, इन्होंने भी इनकी स्वीकार की है अधीनता। और श्रीलंका के राजा वो देखिए बॉर्डर पार करके, समुद्र पार करके समुद्र राजा ने भी इनकी अथॉरिटी को स्वीकार किया है। तो इतनी बड़ी इनकी अथॉरिटी थी। मेजर बैटल्स के बारे में बता चुका हूँ। अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। कॉइन्स इनके बहुत पॉपुलर कॉइन हैं और गुप्ता वंश के जो कॉइन्स हैं वो बहुत पॉपुलर हैं क्योंकि इन्होंने सारे सोने के कॉइन्स निकाले और उन कॉइन्स में बहुत ही अलग-अलग तरीके की चीज़ें इन्होंने करी, मूर्तियाँ जो हैं उसमें और जो जो उसमें जेस्चर बना रखे हैं राजाओं के, उससे उनके इतिहास के बारे में कुछ कुछ चीज़ें पता चलती हैं। उसी तरीके से अगर हम बात करें samudragupta के समय के सिक्कों की, तो उसमें samudragupta अलग-अलग सिक्कों पे अलग-अलग स्टेचर में आपको नजर आएंगे। एक वॉरियर के तौर पे भी नजर आएंगे, एक पीस लविंग आर्टिस्ट के तौर पे भी नजर आएंगे, जो कि उनके टाइटल्स को सूट भी करता है। सात तरीके के सिक्के इनके पास मिलते हैं।
एक तो स्टैंडर्ड सिक्का है, नॉर्मल सिक्का है, एक आर्चर टाइप सिक्का है जिसके ऊपर ये एक आर्चर लेके खड़े हैं, मतलब वो जिसमें एक योद्धा के तौर पे प्रतीक होते हैं। एक बैटल एक्स टाइप है, ये भी योद्धा को रिप्रेजेंट करता है। अश्वमेघ यज्ञ जो इसकी इनकी अथॉरिटी को रिप्रेजेंट करता है कि इन्होंने अश्वमेघ यज्ञ कराया था, कितने पावरफुल ये रूलर थे। एक टाइट टाइगर स्लेयर टाइप वो भी है, सिक्का भी है जिसके ऊपर मतलब टाइगर को स्लेयर कर रहे हैं, टाइगर का शिकार कर रहे हैं, तो वो भी इनकी ताकत को दिखाता है। किंग और क्वीन टाइप, यानी क्वीन के साथ इनका जो जेस्चर है, साथ में फोटो है, साथ में जो इनकी मूर्ति है, वो बताता है कि मतलब क्वीन की भी एक वैल्यू होती थी। उसके अलावा लायर प्लेयर, मतलब एक जो वीणा बजाते हुए भी इन्होंने किया है, तो मतलब ये कला प्रेमी थे, उसको भी इनके सिक्कों में रिप्रेजेंट किया गया है। तो ये इनके अचीवमेंट्स हैं। इस तरीके के सिक्के ये उस समय के गुप्ता वंश के सिक्के बहुत ही मशहूर थे, तो ये भी ये ध्यान रखिएगा। उसके अलावा अगर धार्मिक नीति की बात की जाए तो ये ब्राह्मण रिलीजन को फॉलो करते थे, ब्राह्मणिज्म या वैदिक रिलीजन को फॉलो करते थे पुराने, और हिंदुइज्म, ब्राह्मणिज्म, देखिए ये थोड़ा सा अलग सिस्टम होता है। वैदिक रिलीजन जो है उसको कई बार ब्राह्मणिज्म कहा जा, कह दिया जाता है, तो ब्राह्मणिज्म को ये फॉलो करते थे, और लेकिन दूसरे धर्मों के प्रति भी बेनवेलेंट थे, किसी भी धर्म से इनकी कोई ईर्ष्या नहीं थी, किसी के प्रति कोई इन्होंने अत्याचार नहीं किया। और इन्होंने इवन बोध गया में जो श्रीलंका के उस समय के राजा थे मेघा वर्मन, इन्होंने बोध गया में बुद्धिस्ट एक मोनेस्ट्री बनाने की डिमांड करी थी, परमिशन मांगी थी, तो वो भी बनवाने के लिए इन्होंने हाँ कर दी थी 330 में। तो बुद्धिज़्म से भी इनको किसी तरीके की कोई दूरी नहीं थी, सभी धर्मों के प्रति एक तरह से टॉलरेंट थी। उसके अलावा कला, साहित्य, संस्कृति को भी काफ़ी महत्व देते थे। बहुत सारे आर्टिस्ट, एस्ट्रोलॉजर, साइंटिस्ट और अलग-अलग लिटरेरी वर्क के जो लोग हैं वो इनके काल में पैदा हुए हैं। और आपको मैंने बताया भी था, मैं आपको जल्दी ही बताऊंगा कि गुप्त वंश के समय पे कौन-कौन से बड़े साइंटिस्ट हुए हैं, बड़े कवि और ऑथर हुए हैं, बड़े चिकित्सक हुए हैं, उनके बारे में हम जल्दी वीडियो लेके आएंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि इसको भारतीय काल की जो स्वर्णिम युग क्यों कहा जाता है। पैटर्न ऑफ आर्ट, जैसा कि मैंने बताया कि कला को काफ़ी महत्व देते थे, खुद एक म्यूजिशियन थे, वीणा बजाते थे, वीणा बजाने के साथ ये अच्छे कवि भी थे और अच्छे कवि होने की वजह से इनको कविराज भी कहा जाता है, कविराज के नाम से भी जानते हैं। तो टाइटल ध्यान रखिएगा, भारत का नेपोलियन और कविराज, ये कई बार आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है कि कविराज के नाम से कौन सा भारतीय रूलर जाना जाता है, तो samudragupta को जानते हैं। इनकी पत्नी जो थी उनका नाम था दत्ता देवी, इन्होंने इनसे शादी की थी। पर्सनल लाइफ के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती, ज़्यादातर जो इन्फॉर्मेशन जो अभिलेखों से मिलती है और जो भी सिक्कों से मिलती है वो इनके रूल के बारे में मिलती है। और इनकी डेथ जो है वो तो 380 में हुई, ये तो सर्टेन बताया जाता है। उसके बाद इनके बेटे जो थे चंद्रगुप्त द्वितीय, उनको राजा बना दिया गया और चंद्रगुप्त द्वितीय को चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इन्होंने विक्रमादित्य का टाइटल लिया था। और एक और कहानी है इसके बाद कि चंद्रगुप्त भी सीधे राजा नहीं बने थे, राधा गुप्त नाम के एक और व्यक्ति थे, इनके बेटे थे, वो राजा बने थे, लेकिन उसको उनकी भी कैसे डेथ हुई, कैसे वो हटे राज्य पार्ट से और उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय जो है वो राजा बन गए, इसके बारे में सर्टेन इन्फॉर्मेशन नहीं है, जैसे कि कच्छ गुप्त के बारे में नहीं थी। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में पता नहीं चलता, इसीलिए चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय, यही इतिहास का ऑर्डर जो है इसी को पढ़ाया जाता है, इसी को समझा जाता है, क्योंकि जिनके बारे में इन्फॉर्मेशन सर्टेनली मिलती नहीं है तो उनके बारे में ज़्यादा क्या ही बोले, बोला जाएगा, ये चीज़ है। फिर उसके बाद बात आती है कि लिगेसी क्या है। लिगेसी तो ऑब्वियसली इतने बड़े सब कॉन्टिनेंट पे, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के इतने बड़े भूभाग पे इन्होंने राज किया है और इतने बड़े बड़े राजाओं को अपना वैसाल स्टेट बना के रख दिया, तो ये एक बहुत बड़ी बात थी। इन्होंने कॉन्क्वेस्ट और गवर्नेंस का एक नया पैटर्न सेट करके दिखाया कि हमें सिर्फ राज्य को विस्तारित करके एक साथ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, हम वैसाल स्टेट भी बना सकते हैं, उसको पॉलिटिकल इकोनॉमिक कंडीशन के हिसाब से अपने साथ जोड़ सकते हैं। तो ये इन्होंने करी। और इनके सिक्कों से जिस अमाउंट में इनके गोल्ड कॉइन्स उस समय मिलते हैं उससे पता चलता है कि गुप्ता एम्पायर कितना प्रोस्पर्स था, कितने पैसे थे इनके पास, कितने अमीर थे ये लोग। तो इससे ये भी पता चलती है। और इनकी कला, साहित्य और संस्कृति को जिस तरीके से इन्होंने प्रमोट किया वो भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, जिससे भारतीय कल्चर को एक काफ़ी पुश मिला, वो भी एक अच्छी बात है। तो होपफुली आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। और और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। लेकिन साथ ही साथ अगर Success Plus Academy के साथ नए हैं तो इसके और बाकी प्लेटफॉर्म्स के साथ भी जुड़िएगा, जैसे Telegram पे आपको इन वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएगी, Instagram पे आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हैं, और फेसबुक और यूट्यूब से तो आपको इनके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next class.